दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों इस क्लास में आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर सेवन मौर्य साम्राज्य। इसमें प्रमुख पॉइंट के रूप में मौर्य वंश पढ़ेंगे, मौर्य वंश की प्रशासनिक व्यवस्था देखेंगे, साथ में चार प्रमुख बौद्ध संगीतियों का अध्ययन करेंगे और मौर्य वंश में कौन-कौन से शासक रहे और उनका शासनकाल क्या था, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आइए सबसे पहले देखते हैं मौर्य वंश। मौर्य वंश के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए। सबसे पहला, नंद वंश के शासक घनानंद ने चाणक्य यानी कौटिल्य को अपमानित करके अपने राज दरबार से निकाल दिया था। सेकेंड नंबर पॉइंट, कौटिल्य ने चंद्रगुप्त को राजकीलम नामक खेल खेलते हुए देखा। बालक की विलक्षण प्रतिभा को देखकर चाणक्य ने उसे शिष्य बनाया और तक्षशिला में विविध कलाओं की शिक्षा दी। कहने का तात्पर्य यह है कि नंद वंश के जो शासक थे घनानंद, इन्होंने चाणक्य को अपमानित करके राज दरबार से जब निकाल दिया तो चाणक्य जो है बाहर जाता है और उसको चंद्रगुप्त नामक बालक एक दिखाई देता है जो राजकीलम नामक खेल खेल रहा था। उसकी विलक्षण प्रतिभा को देखकर उसको लगता है कि ये बालक कभी हमारे काम आएगा और उसको उसको अपने साथ ले जाता है, तक्षशिला में विविध कलाओं की शिक्षा देता है और यही बालक बाद में जो है चंद्रगुप्त ने घनानंद को पराजित कर 322 ईसा पूर्व में मगध में मौर्य वंश की स्थापना की। यानी वही बालक जो है आगे चलकर चंद्रगुप्त मौर्य बना, जो घनानंद को पराजित करता है और 322 ईसा पूर्व में मगध में जहाँ पर नंद वंश था वहीं पर मौर्य वंश की स्थापना करता है। तो ये चीज़ें आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं। इसके बाद है यूनानी सेनापति सेलुकस ने 305 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। यहाँ पर ईस्वी नहीं होगा, ईसा पूर्व होगा, यहाँ पे पूर्व होना चाहिए। 305 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण किया, जिसे चंद्रगुप्त ने परास्त किया था, यानी हराया था। सेलुकस ने मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त के दरबार में राजदूत बनाकर भेजा था। आइए अब पढ़ते हैं मौर्य प्रशासन के बारे में। मौर्य प्रशासन के बारे में इंडिका और अर्थशास्त्र, ये दो पुस्तकें हमें जानकारी प्रदान करती हैं। तो पॉइंट लिखा है कि इंडिका और अर्थशास्त्र में मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। इंडिका मेगास्थनीज की पुस्तक है, अर्थशास्त्र कौटिल्य की पुस्तक है। तो ये पुस्तकों के नाम भी आपसे पूछ सकता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, चाणक्य चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री था।
प्रशासनिक व्यवस्था तीन स्तरों में विभाजित थी। पहला है प्रांत, दूसरा है जनपद और तीसरा है गांव या नगर। तो अब इसको हम चार्ट के माध्यम से समझते हैं। आपकी किताब में चार्ट दिया गया है, इसको थोड़ा सा गौर से समझिएगा। क्षेत्रीय विभाजन, जिम्मेदार व्यक्ति और कर्तव्य, मतलब क्या कार्य थे इनके। तो सबसे पहला है साम्राज्य, यानी राज्य की जो साम्राज्य की सबसे बड़ी इकाई साम्राज्य ही था। यानी जो महाजनपद काल में हम महाजनपद कहते थे और वैदिक काल में हम जन कहा जाता था, वही आज साम्राज्य हो गया। तो साम्राज्य का जो मुखिया होता था वो राजा होता था और राजा का पद जो होता था वो वंशानुगत होता था। कहने का तात्पर्य यह है कि राजा का बेटा राजा होगा और उसका बेटा राजा होगा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि उसका जो पद था वो वंशानुगत था और राजा के पास मंत्री परिषद होती थी। मंत्री परिषद का मतलब है मंत्रियों का समूह होता था जो उसको किसी कार्य के लिए सलाह देता था। अब देखो राजा का कार्य क्या था? आंतरिक और बाह्य आक्रमण से बचाव करना। और मंत्री परिषद का क्या काम था? राजा को सलाह देना। कोई भी समस्या है, कोई भी काम करना है तो राजा को सलाह कौन देगा? मंत्री परिषद देगा। इसके बाद है प्रांत। साम्राज्य के नीचे की जो इकाई थी उसको प्रांत कहते थे। जैसे आज हमारा देश है और देश में छोटे-छोटे राज्य हैं, तो उसी प्रकार से साम्राज्य होता था और साम्राज्य की छोटी इकाई प्रांत होती थी। तो प्रांत का जो मुखिया होता था उसको राज्यपाल कहते थे, ठीक, राज्यपाल या राज्यवंश, ठीक, तो राज्यपाल कहते थे। और प्रांतीय शासन व्यवस्था देखना इसका मुख्य कार्य था। न्याय देना, विकास के काम करना और सिंचाई, सड़क, व्यापार आदि के कार्य करना इसका प्रमुख कार्य था। इसके बाद प्रांत के नीचे की बात करेंगे तो जनपद हुआ करते थे। क्या थे? जनपद यानी जिला। जनपद का मतलब जिला। जिस प्रकार से आज बटे हैं, राज्यों में जिले होते हैं, जिलों में ब्लॉक होते हैं, तहसीलें होती हैं, इसी प्रकार से अब जिले का जो मुखिया होता था वो स्थानिक कहलाता था, स्थानिक या स्थानीय व्यक्ति। तो ध्यान रखिएगा इसको, स्थानीय शासन व्यवस्था ये देखता था जो स्थानिक होता था। इसके बाद है जनपद के नीचे नगर और गांव होते थे। तो नगर जो होता था, इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, यहाँ से आपका फैक्ट बन सकता है, प्रश्न पूछा जा सकता है। नगर जो होती थी, नगर में छः परिषदें होती थीं और छः परिषदों में प्रत्येक परिषद में पांच आयुक्त होते थे। तो ध्यान रखिएगा, प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि जो नगर होते थे उसकी परिषदों में कितने आयुक्त नियुक्त होते थे, तो पांच आयुक्त नियुक्त होते थे, ध्यान रखिएगा। गांव में जो गांव का मुखिया होता था वो ग्रामिक कहलाता था। गांव की समस्याओं को ग्रामिक द्वारा ग्राम सभा की सहायता से हल किया जाता था। तो इस कुछ महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स हैं, इनको आपको याद। इसके बाद मौर्य वंश के प्रमुख शासक और उनका शासनकाल देखते हैं। तो मौर्य वंश का जो पहला शासक था चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य ने ही मौर्य वंश की स्थापना की थी 322 ईसा पूर्व में। तो 322 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक इनका शासनकाल रहता है। और इसके बाद है चंद्रगुप्त मौर्य का जो उत्तराधिकारी होता है उसका पुत्र बिंदुसार होता है। बिंदुसार का शासनकाल क्या है? दो सौ अट्ठानवे से लेकर दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक। इसके बाद है बिंदुसार का जो पुत्र होता है वो अशोक होता है और अशोक का शासनकाल दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व तक रहता है। और अशोक का जो पुत्र होता है या उत्तराधिकारी जो होता है वो बृहद्रथ होता है। बृहद्रथ जो होता है वो चंद्रगुप्त यानी मौर्य वंश का अंतिम शासक होता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से आपके इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यूनानी लेखकों ने चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोट्स कहा है। चंद्रगुप्त ने भारत में सर्वप्रथम एक केंद्रीय शासन के अंतर्गत विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो ये फैक्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इसके बाद हम बात करेंगे मेगस्थनीज का विवरण। मेगस्थनीज ने चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य अपनी किताब में लिखे थे, जिनसे आपके प्रश्न बन सकते हैं। तो यहाँ से थोड़ा सा गौर करके इसको समझिएगा। वस्तुओं के बारे में इन्होंने कुछ लिखा है। सबसे पहला, इसकी जड़ें तनों से उगती हैं, इनकी छाया में लोग 400 लोग एक साथ रह सकते हैं। तो ये लिखा था बरगद के बारे में। जब मेगस्थनीज भारत आता है तो बरगद के पेड़ को देखता है और उसके बारे में अपनी किताब में लिखता है कि इसकी जड़ें तनों से उगती हैं और इसकी छाया में 400 लोग एक साथ रह सकते हैं। दूसरा है, बिना मधुमक्खी के शहद निकलता है, किससे? गन्ने से। तो ध्यान रखिएगा, इसी प्रकार से उन्होंने लिखा था कि भारत में जो है बिना शहद के मधु, बिना मधुमक्खी के शहद निकलता है तो वो गन्ने से। इसके बाद है, ऊन के पेड़ों से, ऊन पेड़ों से उगती है, कपास के लिए इन्होंने लिखा था। कपास को देखकर क्या लिखा था कि ऊन पेड़ों से उगती है। और चौथा नंबर पॉइंट है कि पक्षी जो मनुष्य की तरह बोलते हैं, तोते के बारे में क्या लिखा था? पक्षी जो मनुष्य की तरह बोलते हैं। तो प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं कि मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में पक्षी, किस पक्षी को मनुष्य की तरह बोलते हुए कहा है? तो तोते को, ध्यान रखिएगा। इसके बाद तत्कालीन समाज के बारे में भी इन्होंने कुछ लिखा है। पहला पॉइंट है, लोग सभ्य थे, वे घरों में ताला नहीं लगाते थे, कहीं गई बातों का पालन करते थे, झूठी गवाही नहीं देते थे, उनके महल सोने और चांदी के बने हुए थे, ये उन्होंने लिखा है। राजधानी पाटलिपुत्र का क्षेत्रफल नौ मील लंबा और डेढ़ मील चौड़ा था। इसके बाद है, सड़कों के किनारे छायादार वृक्ष व कुएँ हुआ करते थे। तो ये कुछ अपनी पुस्तक में उन्होंने लिखा था।
तो आइए अब हम जान लेते हैं सम्राट अशोक के बारे में। सम्राट अशोक से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट्स आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे पहला फैक्ट है, बिंबिसार के बाद उसका बेटा अशोक मगध का सम्राट बना। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग का युद्ध लड़ा, जिसमें एक लाख लोग मारे गए और डेढ़ लाख लोग बंदी बनाए गए। और इस भीषण नरसंहार को देखकर अशोक का मन जो था वो विचलित हो जाता है। और इसके बाद है कलिंग युद्ध के बाद अशोक में परिवर्तन क्या कुछ हुए, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो भविष्य में कभी युद्ध ना लड़ने का फैसला ले लिया, लोगों की भलाई के लिए जीवन अपना समर्पित कर दिया। जगह जगह खंभों के ऊपर कहीं बैल, कहीं हाथी तो कहीं सिंह बनवाए। शिलाओं और गुफाओं पर संदेश खुदवाने शुरू कर दिए। बौद्ध धर्म को अपना लिया। तो सबसे पहले काम क्या किया था उन्होंने, ये युद्ध कर लिया कि अब भविष्य में हम कभी युद्ध नहीं लड़ेंगे और बौद्ध धर्म को अपना लिया। अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था। तो ये इम्पोर्टेंट है फैक्ट। इसके बाद है अशोक को देवनाप्रिय और देवनाम प्रियदर्शी, देवनाम प्रिय और देवनाम प्रियदर्शी की उपाधि प्राप्त थी। इसके अलावा सम्राट अशोक के संदेश प्राकृत भाषा में लिखे गए हैं। जीवन के बारे में प्रजा को सही राह दिखाने के लिए अलग अधिकारी रखे जाते थे, जिन्हें धम्म महामात्र कहा जाता था। सांची के स्तूप के निर्माण की शुरुआत सम्राट अशोक ने की थी। इसके बाद है पुष्यमित्र शुंग ने मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की नींव डाली थी। तो यहाँ से आपको इम्पोर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा कि पुष्यमित्र जो शुंग था उन्होंने मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की नींव डाली थी। अब ये पुष्यमित्र शुंग कौन था, तो मौर्य वंश का सेनापति हुआ करता था उस समय। मौर्य साम्राज्य के समकालीन दक्षिण भारत में तीन राज्य चोल, चेर और पांड्य ये शासन कर रहे थे। तो ये इनसे संबंधित भी प्रश्न आपसे इस लेसन के अंदर पूछे जाएंगे। इसकी जानकारी संगम साहित्य से मिलती है, जिसकी रचना प्रथम शताब्दी में तमिल भाषा में की गई थी। तो ये यहाँ संबंधित आपके तीन फैक्ट हैं कि जब जिस समय उत्तर भारत में मौर्य साम्राज्य था, उसी समय दक्षिण भारत की बात करेंगे तो वहाँ पर चोल, चेर और पांड्य शासन करते थे। इनकी जानकारी संगम साहित्य से मिलती है और संगम साहित्य तमिल भाषा में लिखा गया था। कब लिखा गया था, तो प्रथम शताब्दी में। ध्यान रखिएगा, इम्पोर्टेंट फैक्ट है। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे बौद्ध संगीतियाँ।
तो बौद्ध संगीतियाँ बौद्ध धर्म में सुधार करने और उसमें कुछ परिवर्तन लाने के लिए चार संगीतियों का आयोजन किया गया। तो उनसे संबंधित फैक्ट्स आपके बन सकते हैं। तो यहाँ से आप देख पाएंगे सबसे पहली जो बौद्ध संगीति हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में प्रथम संगीति हुई। और कहाँ पर हुई? तो राजगृह में हुई थी। शासनकाल किसका था? तो अजातशत्रु। अजातशत्रु का शासनकाल था। स्थान था राजगृह और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में पहली संगीति होती है। इसके बाद है दूसरी, चार सौ तिरासी के बाद सौ वर्षों के बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में द्वितीय बौद्ध संगीत होती है वैशाली में। और इसका जो शासनकाल था, किसका शासनकाल था? तो कालाशोक एक राजा हुए, इनका शासनकाल था। इसके बाद है तृतीय बौद्ध संगीति। तृतीय बौद्ध संगीति सम्राट अशोक ने करवाई थी दो सौ पचपन ईसा पूर्व में। दो सौ पचपन ईसा पूर्व में तीसरी बौद्ध संगीति हुई और ये कहाँ पर हुई? पाटलिपुत्र में। अशोक की राजधानी पाटलिपुत्र थी, वहीं पर हुआ था। तो सम्राट अशोक ने तीसरी बौद्ध संगीति का आयोजन किया था। इसके बाद है चतुर्थ बौद्ध संगीति। इसका आयोजन प्रथम शताब्दी में हुआ था और ये कुंडलवन में हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। कनिष्क जो थे वो कुषाण वंश के थे, सम्राट अशोक मौर्य वंश के थे। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके फैक्ट बन सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।